नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमवार को राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर राज्यपालों और कुलपतियों के एक सम्मेलन के उद्घाटन सत्र को संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से जारी बयान के मुताबिक शिक्षा मंत्रालय की ओर से आयोजित इस सम्मेलन में राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सम्मिलित होंगे। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी स्वयं ट्वीट कर इसकी जानकारी दी है। बता दें कि इस सम्मेलन का विषय उच्च शिक्षा के बदलाव में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की भूमिका रखा गया है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार मानसून कमजोर पड़ा है। हालांकि मौसम विभाग ने लातेहार, गुमला, लोहरदगा, पलामू, देवघर, धनबाद, दुमका और गोड्डा जिला में कुछ घंटों में बारिश होने की संभावना जताई है। विभाग ने लोगों से आग्रह किया है कि सतर्क और सावधान रहें। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा के लिए अब पढ़ाई नहीं होगी। छात्र छात्राओं का टेस्ट लेकर सीधे तैयारी कराई जाएगी। बता दें कि अगले साल मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा देने वाले छात्र छात्राओं का हर पंद्रह दिन में टेस्ट होगा। इसके तहत छात्र छात्राओं को व्हाट्सएप के जरिए ऑनलाइन और स्कूल के माध्यम से ऑफलाइन प्रश्न पत्र दिए जाएंगे। उसका उत्तर वे ओपन बुक से पेपर पर लिखकर स्कूल के ड्राफ्ट बॉक्स में डाल देंगे। बता दें कि इसके बाद शिक्षक उसकी जांच करेंगे और छात्र छात्राओं को उसे वापस करेंगे। झारखंड में बारह सौ छियालीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से तीन सौ उनचास, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ दस, पूर्वी सिंहभूम एक सौ दो, बोकारो संतानवे, सरायकेला चौरानवे, रामगढ़ अठासी, हजारीबाग इकहत्तर, गढ़वा अड़सठ, देवघर सैंतालीस, चतरा इकतालीस, गिरिडीह उनचालीस, खूंटी छब्बीस, धनबाद चौबीस, गुमला पंद्रह, लातेहार चौदह, जामताड़ा तेरह, सिमडेगा ग्यारह, पलामू ग्यारह, दुमका सात, साहेबगंज सात, गोड्डा पाँच, कोडरमा चार, पाकुड़ दो, लोहरदगा से एक मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या इक्यावन हज़ार तिरसठ है, जबकि छत्तीस हज़ार एक सौ चौवालीस लोग स्वस्थ हुए और चार सौ उनहत्तर की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या बयालीस लाख दो हज़ार पाँच सौ बासठ है, जबकि बत्तीस लाख सैंतालीस हज़ार दो सौ संतानवे लोग स्वस्थ हुए और इकहत्तर हज़ार छः सौ सतासी की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस इक्यानवे हज़ार सात सौ तेईस मिले हैं, जबकि उनहत्तर हज़ार छः सौ चौबीस लोग स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में रविवार को सात संक्रमितों की मौत हुई है, जो पूर्वी सिंहभूम से चार, रांची से दो व साहेबगंज से एक संक्रमित सम्मिलित हैं। रविवार को अठारह सौ चौवन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची छत्तीस सौ तैंतालीस, पूर्वी सिंहभूम तेईस सौ पचहत्तर, रामगढ़ सात सौ अठहत्तर, हजारीबाग सात सौ चौंसठ, सरायकेला सात सौ पच्चीस, बोकारो सात सौ पच्चीस, कोडरमा छः सौ बयालीस, धनबाद पाँच सौ सैंतालीस, पश्चिमी सिंहभूम पाँच सौ आठ, गिरिडीह चार सौ छः, लातेहार तीन सौ चौहत्तर, गुमला तीन सौ इकतीस, खूंटी तीन सौ चौदह, साहेबगंज तीन सौ पाँच, पलामू तीन सौ एक, चतरा तीन सौ दो, गढ़वा दो सौ सड़सठ, दुमका दो सौ दस, सिमडेगा एक सौ चौरासी, जामताड़ा एक सौ साठ, लोहरदगा एक सौ साठ, देवघर एक सौ पचास, गोड्डा एक सौ तीस, पाकुड़ एक सौ नौ मरीज एक्टिव हैं।
केंद्र ने पूर्वी सिंहभूम में संक्रमण पर नियंत्रण के लिए जांच बढ़ाने का दिया सुझाव। केंद्र सरकार ने झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिला में कोरोना की जांच बढ़ाने और कोरोना वायरस के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए उपाय करने के लिए कहा है। केंद्र ने कहा है कि संक्रमण की दर पाँच प्रतिशत से नीचे लाने के लिए उपायों को मजबूत करने तथा जांच बढ़ाने की जरूरत है। सरकार ने कहा है कि झारखंड समेत देश के पाँच राज्यों झारखंड, दिल्ली, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, गुजरात एवं एक केंद्र शासित प्रदेश के पैंतीस जिलों में संक्रमण के मामले की संख्या, मृत्यु दर अधिक है। आम आदमी पार्टी ने झारखंड स्वास्थ्य व्यवस्था सुधार की मांग की। आम आदमी पार्टी ने झारखंड की राजधानी रांची में रविवार को अल्बर्ट एक्का चौक पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता का पुतला जलाया। साथ ही पार्टी के कार्यकर्ताओं ने राज्य की खराब स्वास्थ्य व्यवस्था पर आक्रोश जाहिर किया। बता दें कि जिला संयोजक अजय मेहता ने कहा कि राज्य में स्वास्थ्य व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई है। उन्होंने कहा कि पहले एमजीएम जमशेदपुर में कई तरह की अनियमितता देखी गई है। हजारीबाग बड़का गांव में सात गांव के ग्रामीणों का धरना जारी। कोल माइंस कंपनियों तथा विस्थापित प्रभावित रैतियों के लिए बनी उच्च स्तरीय कमेटी द्वारा निर्णय नहीं मिलने के कारण प्रखंड के सात गांवों के प्रभावित ग्रामीण एवं रैतियों द्वारा अनिश्चितकालीन धरना जारी है। बता दें कि विगत 31 अगस्त 2020 से शुरू हुई इस धरने को लेकर किसानों, रैतियों और प्रभावितों से वार्ता के लिए अब तक सरकार की पहल नहीं हुई है। सिंचाई कूप निर्माण से सशक्त हो रहे खूंटी के किसान। खूंटी जिला अंतर्गत कर्रा प्रखंड के किसान मनरेगा के तहत संचालित सिंचाई कूप निर्माण का भरपूर लाभ उठा रहे हैं। इससे अब अपने खेत में खेती कर किसान आत्मनिर्भर बन रहे हैं। बता दें कि नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना के तहत सिंचाई कूप निर्माण में किसानों को अधिक से अधिक लाभ मिले, इसके लिए मनरेगा आयुक्त सिद्धार्थ त्रिपाठी अहम भूमिका निभा रहे हैं। रेलवे में एक लाख चालीस हजार पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू। तीन श्रेणियों में एक लाख चालीस हजार पदों पर रेलवे पंद्रह दिसंबर से भर्ती शुरू करेगा। इस संबंध में रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष वीके यादव ने शनिवार को कहा है कि रेलवे करीब एक लाख चालीस हजार पदों पर भर्ती के लिए पंद्रह दिसंबर से कंप्यूटर आधारित परीक्षा कराना शुरू करेगा। उन्होंने कहा है कि इन पदों के लिए करीब दो पॉइंट चार दो करोड़ आवेदन प्राप्त हुए हैं। झारखंड में केस कला बोर्ड के गठन की मांग। जननायक कर्पूरी ठाकुर सेवा समिति जामताड़ा जिला अध्यक्ष ने झारखंड सरकार से केस कला बोर्ड के गठन की मांग की है। उन्होंने कहा है कि दूसरे राज्यों की तरह झारखंड में भी केस कला बोर्ड का गठन किया जाए। खनन में गई जमीन के बदले मुआवजा और नौकरी दिलाएगी सरकार। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने टाना भगत समुदाय के प्रतिनिधिमंडल के साथ उनकी समस्याओं पर वार्ता की। मुख्यमंत्री ने टाना भगत की मांगों पर विधि सम्मत निर्णय लेने का आश्वासन दिया। मुख्यमंत्री ने कहा कि खनिज उत्खनन में गई जमीन के बदले मुआवजा और सरकारी नौकरी दिलाने पर सरकार विशेष ध्यान दे रही है।
होम आइसोलेशन वाले को निजी लैब में करानी होगी जांच। होम आइसोलेशन की अवधि समाप्त होने के बाद कोरोना के मरीज को निजी लैब में जांच करानी होगी। इसका खर्च भी मरीज को स्वयं वहन करना होगा। आइसोलेशन की अवधि समाप्त होने के बाद जांच के लिए जिला प्रशासन की टीम संबंधित व्यक्ति के आवास पर नहीं जाएगी। यह आदेश शनिवार को रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने दिया है। झारखंड में बार खोलने की मांग, सीएम को लिखा पत्र। झारखंड खुदरा शराब विक्रेता संघ ने मुख्यमंत्री hemant Soren तथा उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो को पत्र लिखकर राज्य में होटल व रेस्टोरेंट की तरह ही बार खोलने की मांग की है। संघ के महासचिव सुबोध कुमार जायसवाल का कहना है कि राज्य में पाँच महीने से बार बंद है। केंद्र ने अनलॉक फोर में उनतीस अगस्त को बार भी खोलने का आदेश दिया था, लेकिन यह राज्य में अब तक नहीं खोला जा सका है। खाद की कमी को लेकर अनिश्चितकालीन अनशन। पलामू जिला के हुसैनाबाद, हैदरनगर व मोहम्मदगंज में खाद की किल्लत से किसानों के मेहनत पर पानी फिरने वाला है। जिला प्रशासन दो दिनों के अंदर पर्याप्त खाद उपलब्ध नहीं कराती है तो आगामी बुधवार से हुसैनाबाद प्रखंड कार्यालय परिसर में अनिश्चितकालीन आमरण अनशन पर बैठ जाऊंगा। उक्त बातें रविवार को व्यापार मंडल सहयोग समिति हुसैनाबाद के अध्यक्ष कृष्णा बैठा ने कही। वह अपने आवास पर प्रेस वार्ता को संबोधित कर रहे थे। रामगढ़ शहर में आज सात घंटे बिजली गुल रहेगी। रामगढ़ बिजली विभाग ने बिजली कटौती के प्रति अलर्ट जारी किया है। सात सितंबर को रामगढ़ शहर में सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े चार बजे तक बिजली गुल रहेगी। इस संबंध में रविवार को बिजली विभाग के कार्यपालक अभियंता सोना राम सोरेन ने बताया कि डीवीसी के नई सराय ग्रिड में पावर सप्लाई में मेंटेनेंस का काम होने वाला है। इस कार्य को लेकर सात घंटे तक बिजली आपूर्ति बाधित रहेगी। खूंटी जिला में गेंदा फूल की खेती से किसान बनेंगे आत्मनिर्भर। खूंटी जिला के किसान अब गेंदा की फूल की खेती से अपनी आर्थिक स्थिति बेहतर बनाएंगे। साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के वोकल फॉर लोकल के सपने को भी धरातल पर उतारेंगे। खूंटी जिला के किसान ने अपनी तकदीर अब गेंदा फूल की खेती के जरिए बदलने का संकल्प लिया है। पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ ने मांग पत्र सौंपा। पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ प्रखंड निरसा इकाई द्वारा विधायक अपर्णा सेन गुप्त को मांग पत्र सौंपा गया। मांग पत्र मुख्यतः तीन बिंदुओं पर केंद्रित है। प्रोत्साहन राशि की जगह मानदेय, पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक पद परिवर्तित कर पंचायत सचिवालय सेवक करने एवं स्वयंसेवकों द्वारा किए गए विगत वर्षों के कार्यों के बकाया भुगतान करने के संबंधित था। hemant Soren सरकार के खिलाफ जिला स्तर तक आंदोलन करेगी भाजपा। भाजपा हेमंत सरकार के खिलाफ जिला स्तर तक आंदोलन करेगी। राज्य सरकार की विफलताओं पर घेरने के लिए सोमवार को भाजपा की प्रदेश कार्य समिति की बैठक में रणनीति बनाई जाएगी। भाजपा का उद्घाटन भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा करेंगे। बता दें कि राष्ट्रीय सह संगठन मंत्री सौदान सिंह भी बैठक को संबोधित करेंगे। भाजपा प्रदेश कार्य समिति की यह बैठक पूरी तरह से ऑनलाइन माध्यमों के जरिए वर्चुअल बैठक होगी।
One nation one health card Jharkhand में जल्द लागू हो। मुख्यमंत्री Hemant Soren से कांग्रेस के दो विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी और राजेश कच्छप ने रविवार को मुलाकात की। इरफान अंसारी ने जहां one nation one health card Jharkhand में जल्द लागू करने की अपील की है, वहीं विधायक राजेश कच्छप ने धुरवा डैम के विस्तीकरण की मांग की है। विधायक इरफान अंसारी ने कहा है कि यह स्कीम काफ़ी उपयोगी होगा। इस योजना में किए जाने वाले इलाज और टेस्ट की पूरी जानकारी कार्ड में डिजिटल तरीके से सेव होगी। रघुवर दास बोले, सरकार बदलते ही झारखंड में बढ़ गया धर्मांतरण। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने वर्तमान Hemant Soren सरकार पर गंभीर आरोप लगाया है। उन्होंने ट्वीट कर कहा है कि राज्य में धर्मांतरण बढ़ गया है, झारखंड में धर्म परिवर्तन जोरों पर है। भाजपा नेता रघुवर दास ने कहा कि हमारी सरकार ने धर्मांतरण पर रोक के लिए कानून बनाया और कड़ाई से लागू कराया। इस कारण भय, जबरन, लोभ, लालच में होने वाले धर्म परिवर्तन पर रोक लग गई थी। खेल हम सभी के जीवन का अभिन्न अंग, मंत्री सत्यानंद। चतरा सदर प्रखंड के डहुरी गांव के ठाकुर खेल मैदान में फुटबॉल टूर्नामेंट का शुभारंभ हुआ। इसका उद्घाटन श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने किया। खिलाड़ियों को संबोधित करते हुए मंत्री ने कहा कि खेल हम सभी के जीवन का एक अभिन्न अंग है। खेल शरीर को शारीरिक व मानसिक रूप से लाभ पहुंचाता है।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank.